Hi guys, welcome back my YouTube channel. दोस्तों, इस वीडियो में आप लोग को बताने जा रहा हूं कि हम voter helpline में हम कैसे चेक करते कर सकते हैं कि अपने रेफरेंस आईडी के ज़रिए से कि अपने जो आधार कार्ड किस प्रकार से लिंक हुआ है या नहीं हुआ है। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा कि voter helpline app में हम हम किस प्रकार से अपने स्टेटस को चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में आगे जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ दोस्तों हमारे चैनल को Subscribe कीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि इसी तरह के नए नए वीडियो आप तक सबसे पहले मिलता रहे। तो दोस्तों, हम देर नहीं करते, हम वीडियो पे आते हैं। तो दोस्तों, हम voter helpline को पहले तो सिंपली ओपन कर लेते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ ओपन होने के कुछ इंतज़ार कीजिएगा। ओपन हो चुका है दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं होम पेज पे हम आ चुके हैं। अब आने के बाद दोस्तों नीचे में एक्सप्लोर के ऑप्शन है थ्री डॉट, यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना होगा। जैसे ही दोस्तों क्लिक करते हैं यहाँ पे आपके कुछ इस तरह से ऑप्शनल शो हो जाएगा। आपको यहाँ पे दिखाई देगा स्टेटस ऑफ एप्लीकेशन, यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना होगा। जैसे ही दोस्तों आप क्लिक करते हैं आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस सामने आएगा। तो ऊपर में रेफरेंस आईडी आपको सर्च करने को मिलेगा, इंटर रेफरेंस आईडी। यहाँ पे दोस्तों आप रेफरेंस आईडी को अपने इंटर करके नीचे में ट्रैक स्टेटस पे क्लिक करना होगा। मैंने दोस्तों अपने रेफरेंस आईडी को यहाँ पे ऊपर पे इंटर करने के बाद ट्रैक करना शुरू कर दिया है। कार्य प्रोसेस में है दोस्तों, आप देखते रहिए इस वीडियो को। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने अपने ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस को यहाँ पे शो करके आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पे नाम भी है, अपने स्टेट का नाम और फॉर्म। मैं फॉर्म एट पे फ्लिप फिल किया था। फिल करने के बाद दोस्तों यहाँ पे सबमिट तो मैं पूरा कर चुका था, लेकिन दोस्तों यहाँ बीएलओ और वेरिफिकेशन पूरी नहीं हुआ तो रिजेक्टेड मेरा फॉर्म हो चुका है। तो आप इसी तरह से अपने भी ट्रैक कर सकते हैं। अपनी जो आईडी है, आईडी आपको मिला होगा उस आईडी नंबर से आप ट्रैक कर सकते हैं, रेफरेंस आईडी जिसको बोलते हैं। ट्रैक करने के बाद दोस्तों आप सिंपली मैं जैसे चेक कर रहा हूँ उसी प्रकार से आप इस वीडियो के माध्यम से चेक करते हैं। तो दोस्तों इस चैनल पर अगर नए हो तो प्लीज़ चैनल को आप Subscribe कीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि इसी तरह के नए नए वीडियो आप तक हमेशा मिलते रहे। जय हिंद दोस्तों, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।